नवश्कार मैं हूँ सुख्रत ईरोय चैठर जी और बॉल्सकाई में आप सभी का स्वगत है पीठ के दर्द को आमतोर पर गंभीरता से नहीं लिया जाता लेकिन शोद कहता है कि ये दर्द किड्नी की समस्या का संकेत भी हो सकता है व्यस्त जीवन शैली, तनाव और गलत पॉस्चर हमें अकसर पीठ या कमर दर्द से परिशान कर देता है ऐसे में हम पेन किलर लेकर काम चला लेते हैं लेकिन एक्सपर्ट की माने तो बैकेक की समस्या हो और आप दर्द निवारख दवाएं लेकर निश्चन तो होने की सोच रहे हैं तो सावधान हो जाएं कहीं आप खुद को परिशानी में तो नहीं डाल रहे बता दें कि पीठ दर्द का कारण गुर्दे से जुड़ी कोई गंभीर बीमारी भी हो सकती है या यूँ कहें कि किड्नी से जुड़ी बीमारियां पीठ दर्द के जरिये अपने होने का इशारा कर सकती है वक्त रहते इसका पता ना लगा लिया गया तो ये बड़ी समस्या का कारण बन सकता है इस कारण बाद में आपकी किड्नी प्रभावित हो सकती है और वो काम करना बंद भी कर सकती है इसलिए पेंकिलर्स लेरे से पहले बीमारी का सही कारण जानना जरूरी है अमोमन लोगों को ये मालूम नहीं होता कि हमारी दोनों किड्निया पीछे की और पीट की दीवार से चिपकी होती है ये दोनों किड्निया वर्टिब्रा के अगल बगल होती है जहां पसली यानि की रिब्स खत्म होती है किडणी के कारण होने वाला दर्द पीड के शेत्र में महसूस किया जाता है जो स्पाइन के किसी भी भाग में पीछे की ओर पसलियों को lower edge में होता है किडणी में संक्रमण या छोटा stone होगा तो वो पीड की ओर होगा ऐसे में आमतोर पर कमर का दर्द समझ कर मरीज पेन किलर ले ले लेते हैं जो सही नहीं होता जानकारी के अभव में दवा लेने से किड्नी प्रभावत होती है और लोग पीठ दर्द के भ्रम में दर्द के मूल कारण की ओर ध्यान ही नहीं दे बाते हामतर पर किड्नी के दर्द के दो कारण है स्टोन और संक्रमन व्यस्त जीवन शेली में पानी कम, पीना और यूरिक ऐसेड याने की प्रोटीन और पालक टमाटर आदी जादा मात्रा में लेने से भी परशानी हो सकती है क्योंकि इससे खुन में केमिकल्स या यूरिक ऐसेड बढ़ जाता है इसका सही सही पता लगाने के लिए डॉक्टर यूरिन टेस्ट या किड्नी का अल्टरसाउंड कराने के कह सकते हैं अगर आपका फीट दर्द इतना बढ़ गया है कि सामान निगतिविध्यों में भी परिशानी हो रही है पैर सुन हो गए मसल्स कमजोर होने लगे तो समझ लीजे कि तुरंत उचत इलाज की ज़रुत है वही यूरिन पास करने में दिक्कत आ रही है उसके साथ हून आ रहा है या जलन हो रही है तो आप किड्नी की समस्या से गरस्त हैं उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें